नमस्कार, मैं आपका दोस्त engineer Prabhat Kumar Singh, Nirala construction YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, डेली की बात ही आज एक और वीडियो लेकर मैं आप लोग के लिए हाजिर हो गया हूँ। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनता हुआ घर जिसका काम छत ढलाई तक कंप्लीट हो गया है, इस घर का walkthrough दिखाना चाहता हूँ। और इस घर के आगे में आप देखेंगे तो इस घर का लुक को बढ़ाने के लिए एक सुंदर सा house entrance point भी बनाया जा रहा है। इसके बारे में भी पूरा जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। उसके बाद मैं आपको इस घर के अंदर ले जाकर चलूँगा और देखेंगे कि किस तरीके से इस घर को बनाया जा रहा है। साइज़ का बात किया जाए तो इस घर को 50 फीट बाई 40 फीट मतलब 2000 स्क्वायर फीट में बनाया जा रहा है। और इस घर के आगे एक लगभग 13 फीट बाई 13 फीट का house entrance point भी बनाया गया है, आप देख सकते हैं। बात करेंगे सबसे पहले फ्रंट डिज़ाइन का, तो आप देख सकते हैं कि 4 फीट बाहर की तरफ छज्जा निकाला गया है और साइड की तरफ भी 4 फीट छज्जा यहाँ पे निकाला गया है। एक छोटा सा एग्जिट डोर आपको यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। सामने की तरफ आपको दो विंडो देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन का इस विंडो को बनाया जा रहा है। इधर देखते हैं तो house entrance point है और तीनों तरीका तरफ से आप देखेंगे तो आर्क शेप का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है, सामने तरफ भी और साइड तरफ भी। आने वाले दिन में इसमें काफ़ी अच्छा डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगा। मैं आप लोग के लिए पार्ट वाइज वीडियो अपलोड करता रहूँगा। इसका लुक को बढ़ाने के लिए सर्कुलर शेप का कॉलम भी आप देख सकते हैं। टाई बीम का जो लेवल होता है, जो प्लिंथ बीम का लेवल, वहीं से इस बीम को निकालते हुए बनाया जाता है। नीचे से यहाँ पे दो फुटिंग के साथ कॉलम को लिया गया है, उसको नीचे से लेकर ऊपर तक ले गया गया है और ऊपर में आप देखेंगे तो स्लोप डिज़ाइन में छज्जा का डिज़ाइन को बनाया जा रहा है। चलिए चलते हैं अंदर और देखते हैं कि किस तरीक़ा से इस घर को बनाया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं इस घर का जो एंट्रेंस है वो एंट्रेंस पॉइंट के नीचे से है। और इसका बात किया जाए मेन इसका जो डोर है साइज़ का, तो लगभग सात फीट बाई सात फीट का मेन डोर है। और जैसे ही आप घर में इंटर होते हैं तो आपको यहाँ पे मिल जाता है हॉल, आप देख सकते हैं। और हॉल का जो लुक है उसे बढ़ाने के लिए, इस अपने घर को एक अच्छा लुक देने के लिए अंदर से आर्क का इस्तेमाल किया गया। आप देख सकते हैं ये आर्क दिया गया है। हालांकि शुरुआती दौर में है, इसे फिनिश का काम करना भी बाकी है। तो किसी भी घर में जाते हैं और घुसने के साथ अगर आपको आर्क मिलता है, काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। तो आप देख सकते हैं कि हॉल के जस्ट बाएं साइड में आपको मिल जाता है एक चार फीट बाई सात फीट का विंडो। और ये जो किचन है और हॉल के बीच में अटैचमेंट बना रहा है, उसके लिए ये विंडो दिया गया है। इसका डोर वहाँ पे भी है, आप देख सकते हैं ढाई फीट बाई सात फीट का। तो इस तरीक़ा से इसका कहानी है बाएं साइड का हॉल का। हॉल का दाहिने साइड का बात किया जाए तो आपको मिलता है कॉमन टॉयलेट बाथरूम। आप देख सकते हैं कि ये कॉमन टॉयलेट बाथरूम बनाया जा रहा है। चलिए अंदर चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या बनाया जा रहा है।
तो जैसे ही आप हॉल के आगे जाते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है डाइनिंग एरिया, आप देख सकते हैं, और एक लगभग आठ फीट चौड़ा गली भी मिलता है जिसके आगे में आपको बेडरूम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो हमारा डाइनिंग एरिया उसके जस्ट बाएं साइड में देखेंगे तो आपको मिल जाता है इस घर के लिए पूजा रूम। आप देख लीजिए, बिल्कुल शुरुआती दौर में काम है। और उसी के जस्ट बगल में आप देखे थे किचन, तो यहाँ पे आपको मिल जाता है पूजा रूम, और पूजा रूम यहाँ पे डाइनिंग एरिया, उसके जस्ट दाहिने साइड में देखते हैं तो आपको मिल जाता है स्टेयर इस घर के लिए। तो इस तरीके से बनाया जा रहा है। और ये जो आगे जंग गली है तो गली के दोनों साइड एक एक बेडरूम आपको देखने को मिल रहा है। ये पहला बेडरूम है और एक विंडो भी है इसमें। और उसके जस्ट अपोजिट वाला रूम देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको बेडरूम देखने को मिल रहा है। बल्ली का हटाने का काम अभी चल रहा है। चलिए चलते हैं गली से आगे, तो आपको मिल जाते हैं यहाँ पे दोनों साइड में बेडरूम, इधर भी बेडरूम, आप बल्ली हटाने का काम चल रहा है, कॉर्नर पे है इसलिए डबल विंडो। इधर भी आपको मिल जाता है बेडरूम, घर का चौथा बेडरूम, इसमें आपको एक विंडो देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से इस घर को बनाया जा रहा है। बिल्कुल सामने में देखेंगे तो आपको मिल जाता है टॉयलेट और बाथरूम। यहाँ का भी जो बल्ले हटाने का काम है वो चल रहा है। तो इस तरीके से इस घर को बनाया जा रहा है। तो चलिए मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ, अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो वो कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ से हम लोग इंटर होते हैं घर में एंट्रेंस पॉइंट के ज़रिए। जैसे ही इंटर करते हैं आपको मिलता है हॉल, आगे में मिलता है डाइनिंग एरिया। डाइनिंग एरिया के जस्ट बगल में आप देख सकते हैं पूजा रूम है और ये इस घर का किचन। यहाँ पे बड़ा विंडो लगाया गया है और हॉल के जस्ट दाहिने साइड देखेंगे तो आपको मिलता जाता है कॉमन टॉयलेट बाथरूम। और फिर आगे चलते हैं तो ये डाइनिंग एरिया है और डाइनिंग एरिया के जस्ट आगे आपको मिल जाता है हॉल, इसके दोनों तरफ रूम। ये देख सकते हैं पहला रूम बेडरूम, दूसरा बेडरूम, यहाँ पे आपको मिल जाता है सीढ़ी रूम। फिर आगे जाते हैं तो जो गली है वो आगे जाकर टॉयलेट और बाथरूम बन जाता है। उसके फिर दोनों साइड में एक एक बेडरूम आपको देखने को मिल जाता है कुछ इस टाइप से। तो बनावट साफ है। 2000 स्क्वायर फीट के आसपास का एरिया में आप अगर घर बनाने वाले हैं तो आप इस पैटर्न के साथ भी अपना घर है वो बना सकते हैं। और पॉसिबल हो अगर तो आपके हॉल और डाइनिंग जो एरिया रहता है उसके बीच में आप एक आर्क ज़रूर दें ताकि आपका घर का लुक वो कई गुना तक बढ़ सके। क्योंकि आप बाहर से घर को सुंदर बनाने के लिए तो बहुत ज़्यादा खर्चा करते हैं, लेकिन अंदर में आप एक या दो आर्क लगा देंगे तो आपका घर का लुक काफ़ी अच्छा रहता है। जो आपके आस पड़ोस से आपके हित संबंधी आते हैं तो काफ़ी इम्पैक्ट इसका पड़ता है। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इस घर के बाहर में जो house entrance point बनाया जा रहा है इसका कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, आप जाकर स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं कि इसे कैसे बनाया जाता है।
मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए engineer प्रभात और पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।